दोस्तों आपने कभी न कभी तो पब्लिक ट्वालेट यूजी किया होगा वहां पर यह आप जाते हैं तो आप देखते होंगे कि जो पब्लिक ट्वालेट का जो गेट होता है जो दर्वाजा होता है उसका नीचे वाला हिस्सा काफी ऊपर होता है मतलब जो दर्वाजा होता ह और फर्स होती है बीच में काफी ज्यादा गैप होता है तो यह गैप क्यों होता है आपके मन में यह प्रसुन जरूर आया होगा या यादि आपने कभी ऐसा मैसूस ना कि यह हो तो अपकी बार जब भी आप पर जाईएगा तो वहां पर आप देखना कि दर्फर्स और दर्व दर्वाजी की बीच में गैप होने के वज़े से आसानी से बाहर से ही ट्वालेट को साफ किया जा सकता है तो एक तो कारण यह होता है ऐसा बहुत बार देखा गया है कि कुछ सरार्ती लोग होते हैं जो पॉब्लिक ट्वालेट का गलत तरीके से उपयोग करते हैं तो यह सम गया है कि जlars beloor हो जाती है वह किसी प्रकार से उस ट्वालेट का गलत तरीके से युज़र नहीं करबाते हैं कई बार ऐसा देखा गया है कि बच्चे ट्वालेट करने के लिए पभर ट्रवाजी के अंदर ज्योशां decisionon पर हगै उसकी मदद से आंसे बच्चों को हम बाहर के साथ में बहुत बाद ऐसा होता है कि पब्लिक ट्यायट के अंदर मानीजे कोई व्यक्त गया है और वहां पर उसके साथ कोई कोई मेडिकल एमर्जनसी हो गई है कोई प्रॉब्लम हो गई है और वहां पर मानीजे बिघोस पड़ा हुआ है अब उसके साथ कोई मेडिकल एमर्जनसी हुई है या ऐसे ही वह नार्मली उसके अंदर है तो यह जानकारी भी आपको मिल जाती है तो यही कुछ कारण होते हैं इसके वजह से पॉब्लिक ट्वाइलन का धर्वाजा और फर्स के बीच में गयर रखा जाता है तो आज मुझे बसना ही नमस्का दोस्तों